दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल nawendu tech में। यदि आप अपने आप को गूगल के सर्च में लाना चाहते हैं तो उसके लिए गूगल ने एक बहुत ही अच्छा सर्विस लॉन्च किया है India में, जिसका नाम है google people card. अगर आप गूगल के साथ अपना people card बना लेते हैं तो ये आपका एक वर्चुअल विजिटिंग कार्ड होगा, जिससे जब कभी कोई गूगल में आपको सर्च करेगा तो गूगल आपका रिजल्ट जो है सबसे टॉप पे दिखाएगा और वहां से कोई भी व्यक्ति आपके बारे में जान सकता है, आप, आपसे संपर्क कर सकता है, क्योंकि आपके people card में आपका सोशल मीडिया पेजेज या आपसे रिलेटेड जो भी बेसिक जानकारी है वो वहाँ पे ऐड किया हुआ रहेगा। साथ ही मैं आपको बता दूं कि गूगल की यह सर्विस केवल India में लॉन्च हुई है, यह केवल अभी इंग्लिश लैंग्वेज को सपोर्ट कर रही है। फर्दर हो सकता है कि कुछ और भी लैंग्वेज इसमें सपोर्ट हो, तथा यह जो है केवल अभी मोबाइल के लिए यह सर्विस अवेलेबल है, डेस्कटॉप पे यह सर्विस आप अवेल नहीं कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको बताऊं कि गूगल का people card बनाने के लिए आपके पास एक mobile number होना चाहिए और दूसरा आपके पास एक जीमेल अकाउंट होना चाहिए। आपके mobile number और जीमेल अकाउंट को गूगल कभी भी पब्लिक नहीं करेगा, लेकिन आपको people card बनाने के लिए mobile number और जीमेल अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं कैसे आप अपना people card बना पाएंगे।
दोस्तों, ऐसा आप गूगल डॉट कॉम पे भी जाके कर सकते हैं अथवा जो गूगल सर्च का जो ऐप है उससे भी यह काम कर सकते हैं।
अथवा
आप देख सकते हैं यहाँ पे गूगल सर्च का ऐप है मेरे, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सर्च बार में लिखना है add me to Google, add me to Google, अथवा आप यहाँ पे सर्च करेंगे एडिट माई people card. दोनों में से कोई एक टर्म लिख के आप सर्च करेंगे। देखिए मैंने सर्च किया, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे दो एडवर्टाइजमेंट आ गया है और उसके ठीक नीचे ये जो पहला लिंक है यही हमारे people card बनाने का लिंक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन है, इसी पर क्लिक करके हम आगे के पेजेज पे जाएंगे जहाँ पे इंफॉर्मेशन अपने बारे में भरकर हम अपना कार्ड बना पाएंगे। लेकिन उससे पहले कार्ड बनेगा तो हो दिखेगा कैसा, यह यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। यह मीनाल राजन नाम की एक महिला का people card है। आप देख सकते हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन है शुरू में, साथ में वो कहाँ पे काम करती हैं और फिर किस यूनिवर्सिटी से पढ़ी हैं, कहाँ रहती हैं, उनके वेबसाइट का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, साथ ही उनके सोशल मीडिया पेजेस का भी लिंक दिया हुआ है। तो इसी तरह से आपका कार्ड भी गूगल पे दिखेगा। जब ही हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे तो हमारे जो भी जीमेल अकाउंट इसमें हम साइन इन किए होंगे इस फ़ोन में, उसका ऑप्शन आएगा और आपको जिस भी अकाउंट से क्रिएट करना है तो मैं पहला अकाउंट पे क्लिक करूंगा और जो ही यहाँ पर पेज खुलेगा तो सबसे पहले आपको अपने mobile number को यहाँ वेरीफाई करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले कंट्री कोड यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे, आप देख सकते हैं India, और यहाँ पे आपको mobile number जो भी आप यहाँ पे देना चाह रहे हैं वो mobile number यहाँ डाल देंगे आप, और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इसके साथ ही आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। आप देख सकते हैं उस ओटीपी को हम यहाँ पे डालेंगे।
और फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि हम मेन पेज पे आ गए हैं, जहां पे हमको अपना इन्फॉर्मेशन भरना है। नाम तो यहां पे पहले से शो हो रहा है क्योंकि मैं अपने अकाउंट से साइन इन हूं यहां पे। और शुरू का जो चार ऑप्शन है ये दोस्तों बहुत ही आ, मस्ट है। उसके बाद के जो नीचे के जो ऑप्शन है ये ऑप्शनल है। आपको अपना कार्ड बनाने के लिए अपना नाम, लोकेशन, अबाउट और ऑक्यूपेशन, ये चार तो डालना ही पड़ेगा। बाद बाकी नीचे के जो ऑप्शन है वो चाहे तो आप डालें, नहीं डालें, आपके ऊपर निर्भर करता है। तो देखिए लोकेशन में हम यहाँ पे डालते हैं मुजफ्फरपुर। यहाँ पे अबाउट में आपको अपने बारे में कुछ लिखना होगा कि आप क्या करते हैं, क्या आपको पसंद नापसंद है, जो कुछ भी आप अपने आप को डिस्क्राइब करना चाहते हैं उस हिसाब से कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मैंने यहाँ पे लिख दिया I teach physics and create educational and tech videos, ये मैंने अपने आप को अबाउट में लिख दिया इतना। और ऑक्यूपेशन में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टीचर, ठीक है। तो जो भी नेसेसरी इंफॉर्मेशन है कार्ड बनाने के लिए वो मैंने यहाँ पे भर दिया। शुरुआती चार ऑप्शन जो है नेसेसरी हैं, उसके बगैर आपका कार्ड नहीं बन सकता। आप देखिए कार्ड दिखेगा कैसे, यहाँ से आप प्रीव्यू भी कर सकते हैं। अभी मेरे कार्ड में इंफॉर्मेशन ज़्यादा नहीं है इसलिए कार्ड मेरा छोटा सा दिख रहा है। अभी इसमें हम और भी इंफॉर्मेशन डालेंगे, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं वर्क तो नहीं डालूंगा मैं, एजुकेशन डाल देता हूँ यहाँ पे। चलिए एमएससी डाल दिया और यहाँ पे वेबसाइट डाल दे रहा हूँ मैं। यहाँ पे वेबसाइट डाल दिया मैंने।
अब सोशल प्रोफाइल्स पे क्लिक करके हम अपने सोशल मीडिया के pages Facebook, Instagram, Twitter, YouTube आदि के पेजेज यहाँ पे लिंक कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने Twitter अकाउंट, अपना Instagram अकाउंट, अपना Facebook अकाउंट यहाँ पे हम ऐड कर चुके हैं। अब YouTube अकाउंट को यहाँ पे ऐड कर रहे हैं यहाँ पे हम, और इस तरह से आ, हमने चार अकाउंट यहाँ पे ऐड कर दिया, एक Facebook का, एक Twitter का, एक Instagram का। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि एक सोशल मीडिया से आप एक ही अकाउंट ऐड कर सकते हैं। आप चाहेंगे यहाँ पे दो तीन Facebook या दो तीन YouTube अकाउंट, तो ऐसा यहाँ पे संभव नहीं है। तो देखिए अब मैं सेव पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं सारे सोशल मीडिया पेजेस यहाँ पे मेरे जुड़ चुके हैं। यहाँ पे वर्क में मुझे कुछ लिखना नहीं है। ईमेल आईडी तो ऑलरेडी मेरा दिया हुआ है चूँकि मैंने अपने जीमेल से यहाँ पे साइन इन किया हुआ है। फ़ोन नंबर अभी मैंने रजिस्टर ही किया है। तो अब मेरा ये people card जो है तैयार हो चुका है। people card दिखेगा कैसे, वो प्रीव्यू पे क्लिक करके हम देख लेते हैं।
ये रहा मेरा people card, ये मेरा people card है, देख सकते हैं इन्फॉर्मेशन जो भी है, मेरे सोशल मीडिया पेजेज हैं नीचे में, सबसे नीचे, उसके बाद मेरा नीचे से वेबसाइट है, उसके बाद मेरे एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन है, मेरा होम टाउन लिखा हुआ है, मेरे बारे में डिस्क्रिप्शन है और फिर मेरा नाम है, यहाँ पे मेरा फिगर भी, यहाँ पे मेरा फ़ोटो भी दिखाई पड़ेगा जो कि अभी अपडेट नहीं हुआ है। तो जब ही हम सेव पर क्लिक करेंगे मेरा people card यहाँ पे तैयार हो जाएगा। देखिए मैं सेव पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे कहता है कि आपका कार्ड सक्सेसफुली जो है बन चुका है और आपका कार्ड जो है अपडेट हो चुका है। आप इसको गूगल में सर्च करके थोड़ी देर बाद देख सकते हैं। यहाँ पे लिखता है व्यू सर्च कार्ड, देखिए व्यू सर्च कार्ड पे, और अब हम यहाँ से कार्ड को देखिए सर्च करके देखते हैं। अब देख सकते हैं कि हम गूगल सर्च में आ गए हैं और जब ही यहाँ पे मैं अपना नाम लिखकर सर्च करूँगा, यहाँ पे नवीन कुमार नवेंदु, आप देख सकते हैं मैं अपना नाम लिख कर सर्च कर रहा हूँ गूगल सर्च में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे पीपल लिख के नवीन कुमार नवेंदु टीचर मुजफ्फरपुर बिहार, यही मेरा people card हो गया। इस पे जब ही मैं क्लिक करूँगा तो मेरा people card जो है यहाँ पे सर्च में सबसे ऊपर दिखने लगेगा। और इस तरह से कोई भी व्यक्ति मेरे सोशल मीडिया पेजेस पे, मेरे वेबसाइट पे, मेरे कार्ड पे क्लिक करके मेरे बारे में जान सकता है या मेरे से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ले सकता है। एक बात मैं यहाँ पे और आपको बता दूँ कि यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके आप अपने कार्ड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। और साथ में मैं एक बात और भी बता दूं, अगर आप अपने आप को सर्च में नहीं दिखाना चाहते हैं, अगर आप अपना people card जो है गूगल से हटाना चाह रहे हैं, तो सबसे नीचे में एक ऑप्शन है remove my search card from Google, यहाँ पे क्लिक करके आप अपने कार्ड को हटा भी सकते हैं।
एक जानकारी मैं और आपको दे दूं कि अगर एक नाम के अनेकों व्यक्ति हैं, उनमें से किसी व्यक्ति को अगर आप गूगल सर्च में ढूंढ रहे हैं तो गूगल जो है उनका people card इस तरह से क्लासीफाई करके दिखाएगा कि जिसको आप ढूंढना चाह रहे हैं उसको आसानी से ढूंढ पाएंगे।
तो दोस्तों ये रहा तरीका कि कैसे आप अपना people card या वर्चुअल विजिटिंग कार्ड बना सकते हैं गूगल के साथ और अपने आप को सर्च में सबसे ऊपर में दिखा सकते हैं गूगल सर्च में। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। अगर पहली बार मेरे चैनल पे है तो चैनल को Subscribe करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि इस तरह की वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचता रहे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।